Hello friends, welcome UPSC preparation only channel में आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, बिहार करेंट अफेयर्स की सीरीज़ में अभी हम लोग जून मंथ का करंट अफेयर्स कवर करेंगे। इससे पहले जुलाई मंथ का जो करंट अफेयर्स है उसको हम लोग कवर कर चुके हैं। तो देखिए, अभी का जो सबसे पहला न्यूज़ है वो है मुजफ्फरपुर की लीची। तो दिया हुआ है कि पुनास गांव की लीची इंग्लैंड और मलेशिया को निर्यात किया जाएगा। तो किस गांव की लीची? पुनास गांव की लीची जो है इसको इंग्लैंड और मलेशिया को निर्यात किया जाएगा। एम शाही लीची को 2018 में जर्दालू के साथ जीआई टैग मिला था, यानी कि जो शाही लीची है इसको 2018 में जो है जर्दालू आम के साथ जो है जीआई टैग प्राप्त हुआ था। बिहार के आम, कतरनी चावल, मगही पान को भी जीआई टैग मिला है। तो बिहार का जो आम है, कतरनी चावल है, मगही पान है, इन सबको भी जीआई टैग मिला है। बोरॉन और नमी की कमी के कारण लीची फटकर खराब हो जाता है। तो बोरॉन की कमी के कारण और नमी की कमी के कारण जो है लीची फटकर खराब हो जाता है। चलिए नेक्स्ट न्यूज़ है इस्कॉन मंदिर पटना। इसमें दिया है कि राज्य का सबसे बड़ा श्री राधा बांके बिहारी इस्कॉन मंदिर 12 साल में बनकर तैयार हो गया है। तो राज्य का जो है सबसे बड़ा श्री राधा बांके बिहार बांके बिहार इस्कॉन मंदिर जो है ये जो है 12 साल बाद जो है बनकर तैयार हो गया। यह बुद्ध मार्ग पटना में स्थित है। बुद्ध मार्ग पटना में स्थित है। यह देश का साठवां इस्कॉन मंदिर है। साठवां इस्कॉन मंदिर है। प्रसिद्ध और ऐतिहासिक द्वारकाधीश मंदिर की तर्ज पर चौरासी खंभों पर बनाया गया है। इसको चौरासी खंभों पर बनाया गया है। एक सौ एक सौ आठ फीट ऊंचे मंदिर में चौरासी स्तंभ, जिनकी लंबाई और चौड़ाई भी चौरासी फीट ही है। चलिए उसके बाद देखिए बिहार में विराट रामायण मंदिर। इसमें दिया है कि रामेश्वरम की तर्ज पर बिहार में राजसी रामायण मंदिर बन रहा है जो ढाई साल में तैयार होगा। तो रामेश्वरम की तर्ज पर जो है बिहार में राजसी रामायण मंदिर जो है उसको बनाया जाएगा जो ढाई साल में बनकर तैयार हो जाएगा। इसे चंपारण में बनाया जाएगा। तो पूछा जाएगा क्वेश्चन के भी हाल फिलहाल में जो है रामेश्वरम रामा रामायण मंदिर जो है ये कहाँ पर बनाया जा रहा है? तो चंपारण में। इसमें पंद्रह शिखर यानी कि पंद्रह टावर है, जिनमें से सबसे अधिक ऊंचाई वाला शिखर 270 फीट का है। श्री महावीर स्थान ट्रस्ट कमेटी पटना द्वारा इसका निर्माण किया जा रहा है। ठीक है। उसके बाद देखिए पटना एयरपोर्ट से नई उड़ान सेवा शुरू। इसमें दिया है कि fly big fly big airlines Patna airport से संचालन शुरू कर दिया है। तो ये जो फ्लाई बिग एयरलाइंस है इसके द्वारा जो है पटना एयरपोर्ट से अपना जो संचालन है उसको शुरू किया गया है। फ्लाई बिग एयरलाइंस गुवाहाटी से पटना के लिए पहली उड़ान इसका जो था फ्लाई बिग एयरलाइंस का गुवाहाटी से पटना, यही है इसकी पहली उड़ान। ठीक है। इंडिगो और स्पाइस जेट के बाद पटना और गुवाहाटी के बीच यह तीसरी सीधी उड़ान सेवा होगी। तो इससे इसके अलावा इंडिगो और स्पाइस जेट ये भी जो है अपनी उड़ान सेवा पटना और गुवाहाटी के बीच करता है। देखिए नेक्स्ट यहाँ पर दिया है पटना में खिलाड़ियों के लिए शूटिंग रेंज बनेगी।
अर्जुन अवार्डी सह विधायक श्रेयसी सिंह ने पटना के पास नौबतपुर में एक शूटिंग रेंज का, के निर्माण की आधारशिला रखी। शूटिंग रेंज लगभग 100 मीटर लंबे और 40 मीटर चौड़े क्षेत्र में बनाई जाएगी। श्रेयसी सिंह ने ऑस्ट्रेलिया के गोल्ड कोस्ट में 2018 राष्ट्रमंडल खेलों में निशान, निशानेबाजी में स्वर्ण पदक जीता महिला डबल ट्रैप। उन्होंने स्कॉटलैंड के ग्लासगो में 2014 राष्ट्रमंडल खेलों में भी रजत पदक जीता था। तो आपको ये ध्यान रखना होगा कि अर्जुन अवार्डी सह विधायक श्रेयसी सिंह ने पटना के पास, तो पटना में जो है पटना के नौबतपुर में एक शूटिंग रेंज जो है वो बनाया जाएगा खिलाड़ियों के लिए। चलिए उसके बाद नेक्स्ट यहाँ पर न्यूज़ दिया हुआ है, बिहार में बेरोजगारी दर। तो दिया है कि राज्य में बेरोजगारी दर 20 परसेंट से ऊपर दर्ज की गई है। तो बेरोजगारी दर जो है 20 परसेंट से ऊपर दर्ज की गई है। Centre for monitoring Indian economy यानी कि C M I E C M I E के अनुसार अप्रैल 2022 में बिहार में बेरोजगारी दर इक्कीस दशमलव एक प्रतिशत तक पहुँच गई है। राष्ट्रीय स्तर पर बिहार बेरोजगारी के मामले में तीसरे स्थान पर है। राष्ट्रीय स्तर पर जो है बिहार बेरोजगारी के मामले में तीसरे स्थान पर है। चौंतीस दशमलव पाँच प्रतिशत बेरोजगारी के साथ हरियाणा इस सूची में सबसे ऊपर है। तो चौंतीस दशमलव पाँच बेरोजगारी के साथ हरियाणा जो है ये सबसे ऊपर है। फर्स्ट रैंक हरियाणा का है और तीसरे नंबर पर बिहार है। राजस्थान जो है ये दूसरे नंबर पर है, तो इसको भी याद रख लीजिए, राजस्थान दूसरे नंबर पर है। राष्ट्रीय स्तर पर बेरोजगारी दर मार्च सात दशमलव दो आठ प्रतिशत और अप्रैल सात दशमलव आठ प्रतिशत में मामूली गिरावट आई है। तो चलिए कुल मिला के ये था कि राष्ट्रीय स्तर पर जो बेरोजगारी दर है उसमें मार्च में ये था सात दशमलव दो आठ प्रतिशत और अप्रैल में सात दशमलव आठ प्रतिशत, जबकि बिहार में जो है काफ़ी ज़्यादा है, बीस परसेंट के ऊपर पहुंच गया है। तो 2000 अप्रैल 2022 में जो है बिहार की बेरोजगारी दर इक्कीस दशमलव एक प्रतिशत। चलिए नेक्स्ट यहाँ पर दिया है मौर्यलोक में हाईटेक बहुमंजिला पार्किंग बनेगी। तो दिया है कि hi tech multi level parking Mauryalok परिसर पटना में बनाई जाएगी। तो hi tech multi level parking ये मौर्यलोक मौर्यलोक परिसर पटना में बनाया जाएगा इसको। ठीक है, कुल खर्च इस स्टील स्ट्रक्चर पार्किंग पर चौदह दशमलव पाँच जीरो करोड़ रुपए खर्च किए जाएंगे। <clears throat> पार्किंग के निर्माण से बुद्ध मार्ग, इस्कॉन मंदिर, आयकर गोलंबर, पटना संग्रहालय, डाक बंगला, फ्रेजर रोड, मौर्यलोक में आने वाले लोगों को राहत मिलेगी। अब देखिए, ऋतिक आनंद ने जीता गोल्ड मेडल। ब्राजील में चल रहे बधिर ओलंपिक में बिहार के ऋतिक आनंद ने बैडमिंटन में स्वर्ण पदक जीता। तो इसको याद रख लीजिए, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। ब्राज़ील में भी चल रहा है कौन सा, बधिर ओलंपिक, और इसमें जो बिहार के ऋतिक आनंद हैं इन्होंने बैडमिंटन में स्वर्ण पदक जीता। तो यह वह बिहार के हाजीपुर के रहने वाले हैं, तो ये हाजीपुर के रहने वाले हैं। और ऋतिक ने चौबीसवें समर डेफल डेफलम्पिक में भारत के लिए पहला गोल्ड मेडल जीता। तो ये जो चौबीसवां समर डेफलंपिक जो है, यानी कि डेफ ओलंपिक, तो डेफ ओलंपिक में भारत भारत के लिए पहला गोल्ड मेडल जीता। तो भारत के लिए ये पहला गोल्ड मेडल है, ठीक है। उसके बाद देखिए उन्होंने फाइनल मैच में जापान को हराकर ये गोल्ड मेडल जीता। तो जापान को ये जो है हराए थे, तब ये गोल्ड मेडल जीते। नेक्स्ट है गैस से चलने वाला शमशान घाट। इसमें दिया कि पटना के खाजे कला घाट पर 30 करोड़ रुपए से आदर्श शमशान घाट बनाया जाएगा। तो पटना का जो खाजे कला घाट है वहाँ पर 30 करोड़ की लागत से आदर्श शमशान घाट बनाया जाएगा। यह बिहार में शवों को गैस से जलाने की पहली पर्यावरण हितैषी व्यवस्था होगी, तो उस गैस से जलाया जाएगा। निर्माण कार्य मार्च 2023 से पहले पूरा करने का लक्ष्य है, तो मार्च 2023 से पहले इसको जो है पूरा कर लिया जाएगा। अब देखिए पटना में राष्ट्रीय रग्बी चैंपियनशिप, इसमें दिया कि अगले महीने से पटना में नेशनल रग्बी चैंपियनशिप का आयोजन होगा। तो पटना में जो है नेशनल रग्बी चैंपियनशिप का जो है आयोजन होगा। स्थान पाटलिपुत्र स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स कंकड़बाग 9 से 12 जून तक। तो ये पाटलिपुत्र स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स कंकड़बाग जो है वहाँ पर इसको आयोजित करवाया जाएगा 9 से 12 जून के बीच। Senior national championship, rugby junior national championship और व्हील चेयर रग्बी की नेशनल चैंपियनशिप भी पटना में होगी। रग्बी के राष्ट्रीय टूर्नामेंट के आयोजन के लिए कला, संस्कृति और युवा विभाग ने 35 लाख रुपए मंजूर किए हैं। तो पटना में जो है राष्ट्रीय रग्बी चैंपियनशिप का आयोजन करवाया जाएगा। नेक्स्ट यहाँ पर दिया हुआ है कि आईआईटी पटना पॉलिटेक्निक को उत्कृष्टता केंद्र बनाने में मदद करेगा। तो दिया हुआ है यहाँ पर कि आईआईटी पटना के निदेशक प्रोफेसर टी एन सिंह ने कहा है कि राज्य भर के पॉलिटेक्निक कॉलेजों में सेंटर ऑफ एक्सीलेंस स्थापित किया जाना है। यह कार्यक्रम बिहार सरकार की सात निश्चय योजना भाग दो का हिस्सा है। ग्यारह महाविद्यालयों को हब तथा तैंतीस महाविद्यालयों को स्पोक के रूप में विकसित किया जाना है। तो सात निश्चय टू के तहत जो है ग्यारह महाविद्यालयों को हब के रूप में और तैंतीस महाविद्यालयों को जो है स्पोक के रूप में जो है विकसित किया जाना है। विशेष फोकस क्षेत्र एआई और आईओटी, रोबोटिक्स, ड्रोन प्रौद्योगिकी, थ्री प्रिंटिंग, इलेक्ट्रिक वाहन, औद्योगिक स्वचालन, उद्योग 4.0 आदि होंगे। चलिए, हम लोगों के काम का इसमें कुछ खास था नहीं। नेक्स्ट यहाँ पर दिया हुआ है कि बिहार पशु विज्ञान विश्वविद्यालय बी ए एस यू पटना। इसमें दिया हुआ है कि माननीय सीएम नीतीश कुमार ने पटना में बसु की आधारशिला रखी। तो कहाँ पर बसु की आधारशिला रखी गई है? पटना में। बसु मतलब बिहार पशु विज्ञान विश्वविद्यालय। जो बिहार पशु विज्ञान विश्वविद्यालय है इसकी आधारशिला कहाँ पर रखी गई है? पटना में।
लागत है आठ सौ नवासी दशमलव दो छः करोड़ रुपए। इसे इस विश्वविद्यालय परिसर में देश का सबसे बड़ा पशु अस्पताल स्थापित किया जाएगा। तो इस विश्वविद्यालय के परिसर में जो है देश का सबसे बड़ा, देश का सबसे बड़ा पशु अस्पताल जो है वो स्थापित किया जाएगा। पाँच मई 2025 तक जो है इसको पूरा कर लिया जाएगा। 2025 तक पूरा होने की उम्मीद है। सात निश्चय भाग दो के तहत प्रदेश की प्रत्येक आठ से दस पंचायतों में पशु चिकित्सालय का निर्माण किया जाएगा। तो सात निश्चय भाग टू यानी सात निश्चय दो जो है उसके तहत जो है प्रदेश के प्रत्येक आठ से दस पंचायतों में जो है पशु चिकित्सालय का निर्माण किया जाएगा। मछली उत्पादन का लक्ष्य आठ लाख मीट्रिक टन रखा गया था, जिनमें से सात लाख इकसठ हज़ार मीट्रिक टन मछली का उत्पादन किया जा रहा है। अब बिहार के बाहर भी मछली बिक रही है। तो चलिए नेक्स्ट यहाँ पर राष्ट्रीय जलमार्ग है। मालवाहक जहाज राष्ट्रीय जलमार्ग एक के जरिए पटना के गायघाट बंदरगाह से कलकत्ता के लिए रवाना हुआ। यानी कि मालवाहक जहाज राष्ट्रीय जलमार्ग एक के जरिए पटना के गायघाट बंदरगाह से कलकत्ता के बीच जो है कोलकाता के लिए रवाना हुआ। तो राष्ट्रीय जलमार्ग एक से पटना और कोलकाता के बीच कौन सा राष्ट्रीय जलमार्ग है? राष्ट्रीय जलमार्ग नंबर वन। उसके बाद बिहटा से 128 टन टूटे चावल रविन्द्रनाथ टैगोर नाम से एक मालवाहक जहाज के छह कंटेनर में लाद दिए गए हैं। यानी कि बिहटा से 128 टन टूटे चावल रविन्द्रनाथ टैगोर नाम के एक जहाज़ का नाम है। रविन्द्रनाथ टैगोर नाम से एक मालवाहक जहाज़ के छह कंटेनरों में लाद दिए गए। यानी कि बिहटा से 128 टन, तो ये नाम याद रख लीजिए, उस जहाज़ का नाम रविन्द्रनाथ टैगोर है। राष्ट्रीय जलमार्ग एक या गंगा भागीरथी हुगली नदी प्रणाली, ये जो राष्ट्रीय जलमार्ग नंबर वन है यही इसी को बोलते हैं गंगा भागीरथी हुगली नदी प्रणाली। उत्तर प्रदेश के प्रयागराज से पश्चिम बंगाल में हल्दिया तक पटना और भागलपुर होते हुए गंगा नदी के पार जाती है। तो प्रयागराज जो है वहाँ से लेकर पश्चिम बंगाल में हल्दिया तक, प्रयागराज से हल्दिया तक जो है पटना और भागलपुर होते हुए ये जो है गंगा नदी के पार जाती है। यह 1620 किलोमीटर लंबा है, इसे भारत का सबसे लंबा जलमार्ग बनाता है। तो 1620 किलोमीटर लंबा है ये, भारत का सबसे लंबा जलमार्ग है। चलिए उसके बाद नेक्स्ट दिया हुआ है कि नदी के पास रहने वाले लोगों को तैरना सिखाया जाएगा। तो नदियों में पाँच किलोमीटर के दायरे में गाँव के लोगों को तैरना सिखाया जाएगा। इसमें दिया है कि बिहार राज्य आपदा प्रबंधन प्राधिकरण की रिपोर्ट के अनुसार पिछले चार वर्षों में राज्य के 18 जिलों में डूबने से 1140 लोगों की मौत हो चुकी है। यह अभियान विशेष रूप से राज्य के उन 18 जिलों में चलाया जाएगा जो नदी के पास है। ये 18 जिले हैं पूर्वी चंपारण, सारण, जहानाबाद, खगड़िया, पटना, अरवल, मुंगेर, समस्तीपुर, रोहतास, शिवहर, बेगूसराय, मधेपुरा, लखीसराय, कटिहार, भागलपुर, नालंदा, गया, किशनगंज। इन 18 जिलों के लोगों को जो है तैरने के लिए सिखाया जाएगा।
अब देखिए, तो इसमें आप ये ध्यान में रखिए कि यह अभियान जो है विशेष रूप से राज्य के उन 18 जिलों में चलाया जाएगा। तो 18 जिलों में जो है ये अभियान चलाया जा रहा है, ये हम लोगों के काम का है। <clears throat> अब देखिए, प्लग एंड प्ले सेंटर, इसमें दिया है कि बिहार में तीन महीनों में, बिहार में तीन महीने में 200 प्लग एंड प्ले सेंटर शुरू हो जाएंगे। तो बिहार में जो है तीन महीने में 200 प्लग एंड प्ले सेंटर जो है वो शुरू हो जाएंगे। इसमें दिया है इसके तहत उद्यमियों को उद्यम लगाने के लिए किराए पर कार्यस्थल उपलब्ध कराया जाता है। उद्यमियों को बस अपने उपकरण लगाने हैं और काम शुरू करना है। उद्यमियों को बस अपना उपकरण लगा देना है और काम शुरू करना है। रेडीमेड गारमेंट्स और IT sector को प्राथमिकता दी जाएगी। भागलपुर और चंपारण में प्लग एंड प्ले सेंटर शुरू करने के लिए स्थानों की पहचान की गई है। तो ये जो प्लग एंड प्ले सेंटर है ये कहाँ पर स्थापित करने की बात हो रही है, तो भागलपुर में और चंपारण में। अब देखिए यहाँ पर बीपीएससी प्रश्न पत्र लीक बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक है, हर किसी से हर कोई अवगत है। इससे दिया हुआ है कि बिहार पुलिस की साइबर सेल ने बीपीएससी द्वारा आयोजित सड़सठवीं संयुक्त प्रारंभिक प्रतियोगिता परीक्षा के प्रश्न पत्रों के एक सेट की जांच शुरू कर दी है। मामले की जांच के लिए पुलिस अधीक्षक साइबर सेल सुशील कुमार की अगुवाई में चौदह सदस्यीय टीम का गठन किया है। तो यहाँ पर याद रख लीजिए इस बात को, पुलिस अधीक्षक सुशील कुमार इनकी ही अध्यक्षता में जो है एक चौदह सदस्यीय टीम का जो है गठन किया गया है इस मामले की जांच के लिए। सार्वजनिक परीक्षा अधिनियम के अनुसार परीक्षा केंद्रों से 200 मीटर के दायरे में किसी भी मोबाइल फ़ोन की अनुमति नहीं है। अब देखिए दिया हुआ कि कोविड इमरजेंसी रिस्पांस से 826 करोड़ रुपए का फंड जारी किया गया। स्वास्थ्य विभाग ने Covid emergency response fund preparedness package two के तहत राज्य स्वास्थ्य सोसाइटी को 826 करोड़ रुपए जारी किए हैं। इसमें से 516 करोड़ रुपए केंद्रीय हिस्सा और 344 करोड़ रुपए राज्य का हिस्सा है। नेक्स्ट यहाँ पर दिया है कि केंद्र सरकार ने राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन के तहत विभिन्न राज्यों के लिए Covid emergency response response fund तैयारी पैकेज टू के तहत करीब पंद्रह हज़ार करोड़ रुपए मंजूर किए हैं। पंद्रह हज़ार करोड़ रुपए में से बिहार को तेरह सौ पचास करोड़ रुपए मिलेंगे, अब तक मिले आठ सौ साठ करोड़ रुपए। तो चलिए उसके बाद नेक्स्ट दिया है कि पटना एयरपोर्ट पर बनेगा एटीएस टावर। तो एयरपोर्ट पर 25 मीटर ऊंची एयर ट्रैफिक कंट्रोल यानी कि एटीएस टावर बनाया जाएगा। एयरपोर्ट पर पटना एयरपोर्ट एयरपोर्ट जो है पटना का, उस पर 25 मीटर ऊंचा एयर ट्रैफिक कंट्रोल यानी कि एटीएस टावर बनाया जाएगा। लागत इसकी तेईस करोड़ रुपए है। उड़ानों को 500 किलोमीटर दूर से नियंत्रित किया जा सकता है। 500 किलोमीटर उड़ानों को जो है 500 किलोमीटर की दूरी से ही नियंत्रित किया जा सकता है। तेईस करोड़ रुपए इसका बजट है। पटना हवाई अड्डा देश का बारह सबसे व्यस्त हवाई अड्डों में से एक है। तो पटना का जो हवाई अड्डा है देश का बारहवां सबसे व्यस्त हवाई अड्डा है, इसको याद रख लीजिए।
ठीक है, उसके बाद देखिए कृषि विज्ञान केंद्र आरा, तो इसमें दिया है कृषि विज्ञान केंद्र आरा अब सबौर कृषि विश्वविद्यालय के नियंत्रण में काम करेगा। तो इसको याद रख लीजिए, कृषि विज्ञान केंद्र आरा जो है ये अब सबौर कृषि विश्वविद्यालय जो भागलपुर जिले में है उसके अंतर्गत ये अब काम करेगा। ठीक है, राज्य सरकार और भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद ने इस संबंध में अनुमति दे दी है। इससे पहले यह Son command area development agency के नियंत्रण में था। मीठापुर कृषि अनुसंधान संस्थान के क्षेत्रीय निदेशक कृषि विज्ञान केंद्र के नियंत्रण अधिकारी होंगे। आगे दिया हुआ है कि बिहार में एसडीआरएफ के लिए स्थायी केंद्र, आपदा प्रबंधन विभाग राज्य आपदा प्रतिक्रिया बल यानी कि एसडीआरएफ के लिए बाढ़ प्रभावित इलाकों में स्थायी केंद्र बनाने की तैयारी कर रहा है। तो ठीक है, बाढ़ प्रभावित जो भी इलाका है वहाँ पर एसडीआरएफ का स्थायी केंद्र बनाया जाएगा, स्थायी केंद्र बनाया जाएगा। ठीक है, एसडीआरएफ के 40 कर्मियों वाले ऐसे केंद्र उत्तर बिहार में, उत्तर बिहार के बाढ़ प्रभावित जिलों में स्थापित किए जाएंगे। इससे इससे पहले एसडीआरएफ की टीमों को सहरसा, पूर्णिया, भागलपुर, मधुबनी, खगड़िया और सीतामढ़ी नामक छह जिलों में स्थायी रूप से प्रतिनियुक्त किया गया था। एसडीआरएफ का गठन मार्च 2010 में बिहार में राष्ट्रीय आपदा प्रतिक्रिया बल यानी कि एनडीआरएफ की तर्ज पर किया गया था। तो इसको याद रख लीजिए, एसडीआरएफ जो है बिहार का, उसका गठन 2010 में किया गया था राष्ट्रीय आपदा प्रतिक्रिया बल यानी कि एनडीआरएफ की तर्ज पर। चलिए नेक्स्ट यहाँ पर आगे दिया हुआ है, पटना में गंगाधाम का होगा विकास। खबरों में क्यों है? पटना और सोनपुर के बीच एक द्वीप सबलपुर को गंगाधाम के रूप में विकसित किया जाएगा। यानी कि पटना और सोनपुर के बीच एक द्वीप, द्वीप का क्या नाम है? सबलपुर, इसको गंगाधाम के रूप में विकसित किया जाएगा। सबलपुर में माँ गंगा की 101 मीटर ऊंची प्रतिमा स्थापित की जाएगी। तो सबलपुर जो है यहाँ माँ गंगा की 101 मीटर ऊंची प्रतिमा स्थापित की जाएगी। Ganga river aquarium, Ganga museum और गंगा रिलीजन कन्वेंशन सेंटर बनाया जाएगा। पहले चरण में यह क्षेत्र 40 एकड़ का होगा, दूसरे चरण में इसे बढ़ाकर 108 एकड़ किया जाएगा। नेक्स्ट देखिए, राज्य कर्मचारियों के डीए में वृद्धि। महंगाई भत्ते में सात परसेंट की बढ़ोतरी की गई है। कितना परसेंट? सात परसेंट। महंगाई भत्ते में सात, सात, सेवन परसेंट की बढ़ोतरी की गई है। अब उन्हें वेतन का 203 परसेंट डीए दिया जाएगा। तो चलिए, उसके बाद डीए की बढ़ी हुई राशि का भुगतान 1 जनवरी 2022 से बकाया के रूप में किया जाएगा। 1 जनवरी 2022 से ही जो है बकाया के रूप में जो है किया जाएगा। उन सभी कर्मचारियों को कवर किया जाएगा जिन्हें छठे केंद्रीय वेतनमान का लाभ मिल रहा है। अब देखिए नौ औषधालय, इसमें दिया है कि स्वास्थ्य विभाग ने जिलों को नावों की व्यवस्था करने के निर्देश दिए हैं ताकि नाव की डिस्पेंसरी बनाई जा सके। प्रमुख बिंदु क्या है? यह सुनिश्चित करने के लिए कि लोगों को उनके दरवाजे पर डॉक्टरों और दवाइयों की सेवा मिले। सर्पदंश पर विशेष बल और मैटरनिटी हट बनाने के भी निर्देश दिए गए हैं। बिहार इन्वेस्टर्स समिट, इसमें दिया बिहार ने राज्य के लिए अधिक अवसर और पूंजी लगाने के लिए 12 मई 2022 को एक अंतर्राष्ट्रीय निवेशक शिखर सम्मेलन का आयोजन किया। यह कार्यक्रम नई दिल्ली के होटल ताज मानसिंह में आयोजित किया गया था। तो ये ध्यान रखिए कि बिहार ने राज्य के लिए अधिक अवसर और पूंजी लगाने के लिए 12 मई 2022 को जो है अंतर्राष्ट्रीय निवेशक का शिखर सम्मेलन, अंतर्राष्ट्रीय निवेशक का एक शिखर सम्मेलन आयोजित करवाया गया बिहार सरकार के द्वारा। और ये कार्यक्रम कहाँ पर हुआ? नई दिल्ली में, नई दिल्ली के होटल ताज मानसिंह में आयोजित किया गया था। 2007 के बाद यह पहला बिहार निवेशक शिखर सम्मेलन था। 2007 के बाद यह पहला बिहार निवेशक शिखर सम्मेलन था। अंबुजा सीमेंट्स लिमिटेड 1200 करोड़ रुपए की अनुमानित लागत से बाढ़ में अपनी इकाई स्थापित करेगी, बाढ़ में। तो अंबुजा सीमेंट्स के द्वारा जो है बाढ़, जो कि एक जगह का नाम है, वहाँ पर अपनी इकाई स्थापित करेगा। इस कार्यक्रम में 170 कंपनियों ने भाग लिया। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट न्यूज़ है, इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि काफ़ी लंबे समय के बाद जो है इस तरह का आयोजन जो है करवाया गया। 2007 के बाद पहली बार ये आयोजन हुआ है, तो ये बहुत ही ज़्यादा चर्चा का विषय बना था। तो इसको याद रख लीजिए, ये सम्मेलन नई दिल्ली में हुआ था, इन्वेस्टर्स से जुड़ा हुआ। नेक्स्ट यहाँ पर दिया है कि बिहार में नगर निगम चुनाव में ओबीसी के लिए कोई आरक्षण नहीं। राज्य चुनाव आयोग ने ओबीसी को आरक्षण दिए बिना नगर निगम चुनाव कराने का फैसला किया है। केवल महिलाओं, अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति यानी कि एस सी, एस टी और महिलाओं को ही आरक्षण दिया जाएगा। ऐसा इसलिए है क्योंकि सरकार राहुल रमेश वाघ बनाम महाराष्ट्र राज्य और अन्य मामले में सर्वोच्च न्यायालय द्वारा अनिवार्य the triple state the triple test आयोजित कराने में असमर्थ है। सर्वोच्च न्यायालय द्वारा अनिवार्य द ट्रिपल टेस्ट आयोजित करने में असमर्थ है। बिहार में कुल दो नगर निकाय हैं, जिनमें से 250 नगर निकायों के लिए 2022 में चुनाव होंगे। तो बिहार में कुल दो नगर निकाय हैं बिहार में, जिसमें से 250 नगर निकायों के लिए 2022 में चुनाव होंगे। राज्य में 19 नगर निगम, नवासी नगर परिषद और 155 नगर पंचायत है। तो 19 नगर निगम है, इसको याद रख लीजिए। बिहार में जो है 19 नगर निगम, नवासी नगर परिषद और 155 नगर पंचायत है। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट। नेक्स्ट यहाँ पर देखिए, भारत नेपाल सीमा सड़क को फोर लेन बनाया जाएगा। बिहार सरकार ने केंद्र से राज्य में भारत नेपाल सीमा सड़क को पाँच सौ बावन किलोमीटर की लंबाई फोर लेन बनाने का अनुरोध किया। यह बेतिया से किशनगंज तक जाती है। तो बेतिया जो है पश्चिमी चंपारण, वहाँ से लेकर किशनगंज के बीच है ये। ठीक है, उसके बाद है कि केंद्र ने शुरुआत में इस परियोजना के लिए सोलह सौ पैंसठ करोड़ रुपए की मंजूरी दी थी, जिसे बढ़ाकर चौबीस सौ अट्ठाईस करोड़ रुपए कर दिया गया है। नेक्स्ट देखिए, बिहार के पर्यटन स्थलों पर सेल्फी पॉइंट। पर्यटन विभाग ने बिहार में पर्यटन को बढ़ावा देने के लिए विभिन्न जिलों के सभी पर्यटन स्थलों पर सेल्फी पॉइंट बनाने का फैसला किया है। फिलहाल राजगीर के पांडु पोखर में सेल्फी पॉइंट बनाया गया है। पहले चरण में पटना, राजगीर, नालंदा, गया, बांका, रोहतास और वाल्मीकि नगर में सेल्फी पॉइंट बनाए जाएंगे। तो आप याद रखिए कि ये जो राजगीर में है पांडु पोखर, यहाँ पर सेल्फी पॉइंट बनाया गया है, बाकी अन्य जगहों पर अब बनाया जाएगा। बंगाल बिहार का पंचायत चुनाव मॉडल अपनाएगा? तो यहाँ दिया है कि बंगाल के एसईसी सौरभ कुमार दास ने मतदान केंद्रों पर फर्जी मतदान को रोकने के लिए बायोमेट्रिक उपस्थिति और ओसीआर तकनीक का उपयोग करने पर सहमति व्यक्त की। बंगाल से पहले दिल्ली और चंडीगढ़ इस मॉडल को पहले ही अपना चुके हैं। नेक्स्ट यहाँ पर देखिए कि बिहार में गन्ना उत्पादन, इथेनॉल उत्पादन में बढ़ती दिलचस्पी को देखते हुए सरकार ने गन्ने की खेती के तहत क्षेत्र बढ़ाने का फैसला किया है। वर्तमान में गन्ने की खेती दो लाख चालीस हज़ार हेक्टेयर में की जाती है, जिसे बढ़ाकर चार लाख हेक्टेयर करने का इरादा है। 2022 के लिए सरकार ने क्षेत्र को एक लाख साठ हज़ार हेक्टेयर बढ़ाने का लक्ष्य रखा है। चलिए उसके बाद है लखनदेई नदी पुनर्जीवित। दिया है कि सीतामढ़ी में जल संसाधन विभाग ने गाद के कारण मृत हो चुकी लखनदेई नदी की पुरानी धारा को पुनर्जीवित कर दिया है। तो आपको ये याद ध्यान में रखना होगा कि सीतामढ़ी में है ये लखनदेई नदी, इस, इसकी पुरानी धारा को अब जो है पुनर्जीवित कर दिया गया है। यह भारत नेपाल सीमा पर सोनवर्षा ब्लॉक के छोटे भासर से निकलती है और बागमती नदी में मिल जाती है। तो भारत नेपाल की सीमा पर जो है ये सोनवर्षा ब्लॉक के छोटे भासर से निकलती है और बागमती नदी में मिल जाती है। तो बागमती नदी जो है उसमें मिलती है लखनदेई नदी। तो लखनदेई नदी किसकी सहायक नदी है? बागमती नदी की। भारत में पुरानी लखनदेई नदी की कुल लंबाई 170 किलोमीटर है। तो पुरानी जो लखनदेई नदी है उसकी लंबाई कितनी थी? 170 किलोमीटर। अब देखिए अमित कुमार। अमित कुमार 13 मई 2022 को सूचना और जनसंपर्क विभाग के निदेशक के रूप में पदभार संभाला। वह 2012 बैच के आईएएस अधिकारी हैं। तो अमित कुमार जो हैं ये आ, सूचना और जनसंपर्क विभाग इसके निदेशक, इनको इनका इसका निदेशक बनाया गया है। बिहार में उद्योगों के लिए ज़मीन की कीमत 50 परसेंट कम की जाएगी। तो दिया है कि उद्यमियों को बड़ी राहत देने के लिए बिहार औद्योगिक क्षेत्र विकास प्राधिकरण यानी कि बियाडा ने दाम कम किया है। पटना के पाटलिपुत्र औद्योगिक क्षेत्र में ज़मीन की कीमत सत्रह दशमलव आठ नौ करोड़ रुपए प्रति एकड़ है। अच्छा, कोकून बैंक, इसमें दिया कि उद्योग मंत्री सैयद सहमान शहनवाज हुसैन ने बांका में चार दशमलव आठ नौ करोड़ रुपए की लागत वाला कोकून बैंक का उद्घाटन किया। तो ये जो कोकून बैंक का उद्घाटन कहाँ पर हुआ? कोकून बैंक का उद्घाटन बांका में हुआ। इससे लोगों के लिए रेशम का धागा बनाना आसान हो जाएगा। तो अब रेशम का धागा जो है ये बनाना आसान हो जाएगा। अमरपुर में उन्होंने 50 लाख की लागत से सूत और कपड़े की रंगाई के लिए एक डाइंग हाउस का उद्घाटन किया। ये जो अमरपुर है यहाँ पर डाइंग हाउस, सूत और कपड़े की रंगाई के लिए जो है डाइंग हाउस का उद्घाटन किया। अब देखिए ग्रीन फील्ड कॉरिडोर, पटना से आरा बक्सर हरदिया बलिया तक ग्रीन फील्ड कॉरिडोर बनेगा। पटना से आरा बक्सर हरदिया बलिया इन सारे जगहों को मिलाते हुए ग्रीन फील्ड कॉरिडोर का निर्माण किया जाएगा। चार लेन में इसकी लंबाई 118 किलोमीटर होगी, 118 किलोमीटर और फोर लेन।
इसकी लागत पचासी सौ करोड़ यानी कि आठ हज़ार पाँच सौ करोड़ इसकी लागत होगी। इसे पूर्वांचल एक्सप्रेस से भी जोड़ा जाएगा, तो पूर्वांचल एक्सप्रेस से भी इसको जोड़ दिया जाएगा। कोइलवर ब्रिज, यहाँ पर दिया हुआ है कि 14 मई 2022 को नितिन गडकरी ने कोइलवर ब्रिज का उद्घाटन किया। तो ये जो कोइलवर ब्रिज है इसका उद्घाटन जो है नितिन गडकरी जी के द्वारा किया गया। छह लेन का यह पुल डेढ़ किलोमीटर लंबा और 30 मीटर चौड़ा है। लागत दो सौ छियासठ करोड़ रुपए। इस पुल की अप स्ट्रीम लाइन का उद्घाटन 10 दिसंबर 2020 को किया गया था। अब देखिए Patna metro, Japan international cooperation agency J I C A की टीम पटना मेट्रो कामकाज का आकलन करने के लिए लगभग छः महीने तक पटना में रहेगी। तो जापान का जो एजेंसी है, जापान इंटरनेशनल कोऑपरेशन एजेंसी, उसकी टीम पटना मेट्रो के कामकाज के आकलन के लिए अगले छः महीनों तक जो है पटना में ही उसको रहना है। पटना मेट्रो परियोजना की लागत तेरह हज़ार नौ सौ पच्चीस करोड़ रुपए है। केंद्र और राज्य सरकार की हिस्सेदारी बीस बीस परसेंट है। साठ परसेंट राशि वित्तीय संस्थानों से पूरी करनी होगी, यानी कि केंद्र और राज्य जो है उसके उसकी हिस्सेदारी ट्वेंटी ट्वेंटी परसेंट है और सिक्सटी परसेंट जो है जो वित्तीय संस्थान है वो इसका वहन करेगा। मीठापुर से पटना चिड़ियाघर और पटना चिड़ियाघर से पाटलिपुत्र स्टेशन यानी बेली रोड से भूमिगत मार्ग पर 2110 करोड़ रुपए खर्च किए जाएंगे। अब देखिए रविन्द्रनाथ ठाकुर, मैथिली के महान गायक और कवि रविंद्रनाथ ठाकुर का, ये अलग रविन्द्रनाथ ठाकुर हैं। तो मैथिली के महान गायक और कवि रविंद्रनाथ ठाकुर का 18 मई 2022 को जो है निधन हो गया। वे छियासी वर्ष के थे। पूर्णिया जिले के धमदाहा के रहने वाले थे। ये पूर्णिया जिले के धमदाहा के रहने वाले थे। प्रसिद्ध साहित्यकार बाबा नागार्जुन ने अभिनव विद्यापति की उपाधि दी। प्रसिद्ध साहित्यकार बाबा नागार्जुन ने अभिनव विद्यापति, बाबा नागार्जुन के द्वारा जो है इनको अभिनव विद्यापति की उपाधि दी गई थी। उन्होंने मैथिली अकादमी के निदेशक सह सचिव के पद पर भी कार्य किया। उन्हें प्रबोध साहित्य सम्मान से सम्मानित किया गया। प्रबोध साहित्य सम्मान से सम्मानित किया गया। मिथिला रत्न सम्मान और मिथिला विभूति सम्मान भी मिला। तो इनको जो है मिथिला रत्न सम्मान और मिथिला विभूति सम्मान से भी सम्मानित किया गया। उनके प्रसिद्ध गीतों में भरी नगरी में शोर, बउआ मामी तोहर गौर, मम्मा चांद सुन, ये सब जो है उनकी प्रसिद्ध गीत हैं। प्रसिद्ध गीत भरी नगरी में शोर, बउआ मामी तोहर गौर और मम्मा चांद सुन। ठीक है, उन्होंने हिंदी सिनेमा आयुर्वेद की अमर कहानी लिखा और निर्देशित किया। आयुर्वेद की अमर कहानी ये जो है हिंदी सिनेमा को भी वो लिखे और निर्देशित किए। बिहार में फिल्म सिटी, राजगीर के नीमा गांव में फिल्म सिटी के लिए भूमि अधिग्रहण का काम पूरा हो गया है। तो आपको पता है कि राजगीर में जो है, राजगीर का जो नीमा गांव है वहाँ पर फिल्म सिटी बनाया जा रहा है।
तो इसके लिए भूमि अधिग्रहण का कार्य जो है ये पूरा हो गया है। भूमि अधिग्रहण 20 एकड़ में किया गया, करीब 142 करोड़ रुपए इस पे जो, इस पर जो है खर्च किया जाएगा। विधायक तेजस्वी यादव लंदन में भाषण देंगे। तेजस्वी यादव ने लंदन के कैम्ब्रिज परिसर के एक सम्मेलन में होने वाली चर्चाओं में भाग लिया। उन्हें स्पीकर की भूमिका में बुलाया गया है। उन्हें भारत में विपक्षी राजनीति का भविष्य विषय पर भाषण दिया। अच्छा, ये दे चुके हैं भाषण, भारत में विपक्षी राजनीति का भविष्य इस विषय पर जो है उन्होंने भाषण दिया। इसका आयोजन कौन? तेजस्वी यादव। लंदन के कैम्ब्रिज परिसर में जो है एक सम्मेलन में चर्चाओं में भाग लिया। इसका आयोजन एस बी एफ और ब्रिज इंडिया द्वारा 18 से 20 मई तक किया गया था। हीरो साइकिल्स के एमडी पंकज मुंजाल, माकपा महासचिव सीताराम येचुरी, राजद नेशनल प्रवक्ता सांसद मनोज झा, गो डैडी इंडिया के एमडी निखिल अरोड़ा और तेलंगाना के मंत्री के टी रामाराव और पूर्व केंद्रीय मंत्री सलमान खुर्शीद भी सम्मेलन में शामिल हुए। इस सम्मेलन में 10 देशों के प्रतिनिधि भाग लिए। अब देखिए, बोधगया में खुलेगा कोरियाई शैली का बौद्ध मंदिर। 21 मई 2022 को बोधगया में एक नया कोरियाई बौद्ध मंदिर बनहवांग सा खोला गया। यानी कि बोधगया में क्या खोला गया? कोरियाई बौद्ध मंदिर खोला गया। इसका क्या नाम है? बनहवांग सा। बनहवांग सा क्या है? एक कोरियाई मंदिर है, बौद्ध मंदिर। कहाँ खोला गया? बोधगया में। उद्घाटन समारोह में जोग्ये आदेश, दक्षिण कोरिया का सबसे बड़ा बौद्ध धर्म के 150 बौद्ध बौद्ध भिक्षुओं के एक प्रतिनिधि प्रतिनिधिमंडल ने भाग लिया। वोनहेंग जोगी ऑर्डर के अध्यक्ष वेन द्वारा उद्घाटन किया गया। मंदिर जोगी आदेश की एक लाख प्रतिज्ञा सभा पहल का हिस्सा है। चलिए उसके बाद नेक्स्ट यहाँ पर यह परियोजना 2019 में शुरू की गई थी, जब दो महिला बौद्ध सलमान जब दो महिला बौद्ध सलमान और योन योन हुई ने पाँच मिलियन वॉन का दान दिया था। तो उसके बाद देखिए, पटना में transgender protection of rights act को लागू करने के लिए प्रशिक्षण दिया गया। इसमें दिया कि ट्रांसजेंडर के अधिकारों के प्रभावी कार्यान्वयन के लिए क्षमता निर्माण कार्यक्रम की पेशकश की गई थी। अधिकारियों और कार्यकर्ताओं को राष्ट्रीय सामाजिक सुरक्षा संस्थान और लोक शिक्षा निदेशालय शिक्षा विभाग बिहार के तत्वाधान में प्रशिक्षित किया गया। प्रशिक्षण सत्र की शुरुआत डॉक्टर आर गिरिराज ने की थी। बिहार में खाद्य प्रसंस्करण परीक्षण केंद्र दिया हुआ खबरों में क्यों? केंद्रीय राज्य मंत्री एमएसएमई भानु प्रताप सिंह वर्मा ने बिहार में रसायन, खाद्य प्रसंस्करण और चमड़ा उद्योगों के लिए एक परीक्षण केंद्र की स्थापना करने की घोषणा की। तो केंद्रीय राज्य मंत्री भानु प्रताप सिंह जी के द्वारा जो है बिहार में जो है रसायन, खाद्य प्रसंस्करण और चमड़ा उद्योगों के लिए एक परीक्षण केंद्र की स्थापना करने की घोषणा की गई है। यह एम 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 ई यह एमएसएमई विकास संस्थान पटना में स्थित रहेगा। एमएसएमई विकास संस्थान पटना में जो है ये स्थित होगा। 19 मई को उन्होंने एमएसएमई विकास संस्थान पटना का उद्घाटन किया। अब देखिए शेर शाह सूरी महोत्सव, इसमें दिया हुआ है कि खबरों में क्यों बिहार के पर्यटन विभाग द्वारा 21 से 22 मई तक शेर शाह सूरी महोत्सव का आयोजन किया गया। तो शेर शाह सूरी महोत्सव का आयोजन जो है 21-22 मई को किया गया पर्यटन विभाग के द्वारा। स्थान फजलगंज स्टेडियम सासाराम, तो सासाराम में इसका जो है आयोजन किया गया। प्रख्यात गायक यासिर देसाई, सलमान अली, अदिति पान और आकांक्षा शर्मा ने रंग सेतु का सूफी गायन की प्रस्तुति दी। शेर शाह सूरी के बारे में 1540 से 1555, तो ये 1540 से 1555 के बीच शेर शाह सूरी का जो है अस्तित्व था। 1540 में हुमायूं को हराकर शेरशाह की उपाधि धारण की। 1540 में हुमायूं को हराया और शेरशाह की उपाधि धारण किया। चार महत्वपूर्ण राजमार्ग बनाए, सोनारगांव से सिंध, सोनारगांव से सिंध ये आगरा से बुरहानपुर, आगरा से बुरहानपुर और जोधपुर से चित्तौड़ और लाहौर से मुल्तान। उन्होंने चटगांव से काबुल तक ग्रैंड ट्रंक रोड का विस्तार किया। आगे दिया हुआ है कि मलिक मोहम्मद जायसी ने उसके शासनकाल में पद्मावत लिखी थी। इंपॉर्टेंट है आपके लिए, मलिक मोहम्मद जायसी जो है ये उसके शासनकाल में पद्मावत लिखा। उन्होंने सासाराम में अपना मकबरा बनाया, तो सासाराम में जो है इसका मकबरा है शेरशाह सूरी का। चलिए नेक्स्ट यहाँ पर न्यूज़ दिया हुआ है कि कृषि उत्पादन पंचायत स्तर पर तय किया जाएगा। तो दिया है कि अनुमानों के आधार पर अब कृषि का लक्ष्य तय नहीं होगा। अनुमानों के आधार पर जो है अब कृषि का लक्ष्य तय नहीं किया जाएगा। पंचायत स्तर पर अधिकारी किसानों से सलाह मशविरा कर लक्ष्य तय करेंगे। इसकी शुरुआत इसी खरीफ सीजन से हुई है। छत्तीस सौ कृषि श्रमिकों को इसकी जिम्मेदारी दी गई है। इस्तेमाल किया जाने वाला app Bihan app, Bihan app के माध्यम से इस तरह का आकलन किया जाएगा। पिछले वर्ष लक्ष्य तैंतीस लाख हेक्टेयर धान, चार दशमलव पाँच जीरो लाख हेक्टेयर मक्का और एक दशमलव पाँच जीरो लाख हेक्टेयर दालें, पचास हज़ार हेक्टेयर मोटे अनाज। तो चलिए नेक्स्ट यहाँ पर है कि बिहार में 250 मेगावाट की सौर परियोजना। इसमें दिया है कि एपिलेट ट्रिब्यूनल फॉर इलेक्ट्रिसिटी ने बी ई आर सी के आदेश को पलट दिया। तो इसमें दिया हुआ है कि A P T E L, A P T E L ने बिजली कंपनी अवाडा को 200 मेगावाट की जगह 250 मेगावाट का सोलर प्रोजेक्ट लगाने को कहा है। इस फैसले से बिहार में 250 करोड़ के निवेश का रास्ता साफ हो जाएगा। तो चलिए इसको आप भूल ही जाइए, काम का नहीं है। हरित ऊर्जा से बिजली, Bihar state power holding corporation, corporation यानी कि B S P H C L और solar energy corporation of India यानी कि एस ई सी आई के बीच एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर हुआ। राजगीर, बोधगया और पटना के कुछ हिस्सों में हरित ऊर्जा यानी कि बिजली की आपूर्ति की जाएगी। पहले चरण में एस ई सी आई चिन्हित स्थलों पर प्रतिदिन 210 मेगावाट अक्षय ऊर्जा की आपूर्ति करेगा।
बिहार देश का पहला राज्य बन गया है जहां शहरों को हरित ऊर्जा की आपूर्ति की जा रही है। प्रतिवर्ष 700 मिलियन टन पारंपरिक ऊर्जा को हरित ऊर्जा द्वारा प्रतिस्थापित किया जाएगा। तो चलिए उसके बाद हर साल 630 मिलियन टन कार्बन डाइऑक्साइड का काम आ, कम उत्सर्जन होगा। हरित ऊर्जा की औसत दर चार दशमलव जीरो तीन रुपये प्रति यूनिट होगी। अब देखिए नेक्स्ट है कि वज्रपात मृतक आश्रितों को अनुग्रह अनुदान। माननीय सीएम नीतीश कुमार ने अधिकारियों को आंधी के कारण मरने वालों के आश्रितों को तुरंत चार लाख अनुग्रह अनुदान देने का निर्देश दिया। तो जो भी आंधी वगैरह के कारण जो मृत मृत हुए हैं तो चार लाख रुपए जो है उनको अनुग्रह अनुदान दिया जाएगा। साथ ही घर और फसल को हुए नुकसान का मुआवजा देने को कहा। बिहार के प्रमुख अस्पतालों को स्वायत्तता दिया है कि बिहार के चार सरकारी अस्पतालों को स्वायत्तता देने की तैयारी चल रही है। तो चार सरकारी अस्पतालों को स्वायत्तता देने की तैयारी चल रही है। इस इनका ऑपरेशन हॉस्पिटल ऑटोनॉमी सोसाइटी के तहत किया जाएगा। तो इसमें दिया है प्रस्तावित अस्पताल कौन सा है? राजेंद्र नगर नेत्र चिकित्सालय पटना, यानी कि राजेंद्र नगर नेत्र चिकित्सालय पटना नेत्र रोग विशेषज्ञ, लोकनायक जयप्रकाश नारायण अस्पताल राजवंशी नगर हड्डी विशेषज्ञ। ये जो लोक नारायण लोकनायक जयप्रकाश नारायण ये हड्डी विशेषज्ञ वाला हॉस्पिटल है। मानसिक स्वास्थ्य देखभाल कोइलवर कोइलवाड़, तो ये मानसिक स्वास्थ्य मानसिक बीमारी के लिए कोइलवाड़। और इंदिरा गांधी कार्डियोलॉजी संस्थान ये भी पटना में, ठीक है। उसके बाद देखिए नेक्स्ट यहाँ पर है मिताली एक्सप्रेस। मिताली एक्सप्रेस एक जून से भारत और बांग्लादेश के बीच परिचालन शुरू करेगा। तो आपको पूछा जाएगा बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कि मिताली एक्सप्रेस किस किस देशों को जोड़ेगा, तो भारत और बांग्लादेश को, भारत और नेपाल को नहीं, भारत और भूटान को भी नहीं, भारत श्रीलंका को भी नहीं, बल्कि भारत और बांग्लादेश को। यह new Jalpaiguri Katihar rail rail मंडल रेलवे स्टेशन से ढाका के बीच चलेगी। भारत और बांग्लादेश को जोड़ने वाले पांच लिंक चालू हैं, इनमें शामिल है पेट्रापोल भारत से बेनापल बांग्लादेश, गेदे भारत से दर्शन बांग्लादेश, सिंहाबाद भारत से रोहनपुर बांग्लादेश, राधिकापुर भारत से बिरोल बांग्लादेश और हल्दीबाड़ी भारत से चिलाहाटी बांग्लादेश साढ़े सात किलोमीटर। तो अब ये मिताली एक्सप्रेस भारत और बांग्लादेश के बीच इसका परिचालन शुरू होगा। देखिए नेक्स्ट दिया हुआ है कि बिहार खरीफ महाअभियान, इसमें दिया है कि तेईस मई से सात जून तक जिला स्तरीय कार्यशाला का आयोजन। भोजपुर में इसकी शुरुआत तेईस मई को आरा के नगरी प्रचारिणी सभागार में जिला स्तरीय कार्यशाला सह प्रशिक्षण कार्यक्रम से हुई। कार्यक्रम का संचालन आत्मा परियोजना ने किया। तो इसमें दिया है कि तेईस मई से सात जून तक जिला स्तरीय कार्यशाला जिला स्तरीय कार्यशाला का आयोजन किया गया और इसमें जो है भोजपुर में इसकी शुरुआत हुई, भोजपुर में इसकी शुरुआत हुई और तेईस मई को आरा के आरा के नगरी प्रचारणी सभागार में जिला स्तरीय कार्यशाला सह प्रशिक्षण कार्यक्रम हुआ। तो इसका जो संचालन है ये आत्मा परियोजना ने किया। अब देखिए बिहार प्रशासनिक सेवा, इसके बारे में क्या दिया हुआ है।
ठीक है, बिहार प्रशासनिक सेवा संघ बासा, इसमें दिया कि बासा यानी कि बिहार प्रशासनिक सेवा संघ ने अपना संगठनात्मक चुनाव संपन्न करवा लिया। शशांक शेखर दूसरी बार बासा के अध्यक्ष चुने गए। शशांक शेखर जो हैं ये दूसरी बार बिहार प्रशासनिक सेवा संघ के अध्यक्ष चुने गए हैं। ठीक है, उसके बाद है सुनील कुमार तिवारी महासचिव चुने गए। सुनील कुमार तिवारी ये जो है महासचिव चुने गए हैं। अब देखिए बिहार में बाढ़ से लड़ाई, तो खबरों में क्यों, जल संसाधन विभाग एक जून से बाढ़ में बाढ़ से निपटने का काम शुरू करेगा। कब से? एक जून से। 2021 15 जून से शुरू हुआ था। बाढ़ और सूखे से निपटने के लिए 18 मई को एक उच्च स्तरीय बैठक बुलाई गई थी। बाढ़ के दौरान क्षतिग्रस्त किसी भी सड़क को 48 घंटे के भीतर चालू कर दिया जाएगा। अब देखिए नेक्स्ट यहाँ पर दिया कि घर से वाहन पार्किंग की बुकिंग। पटना के लोगों को जल्द ही शहर में सैंतीस स्मार्ट पार्किंग की सुविधा मिल जाएगी। एजेंसी 45 दिन के भीतर, एजेंसी जो है 45 दिनों के भीतर स्मार्ट पार्किंग का लक्ष्य पूरा करेगी। इसकी निगरानी इसकी निगरानी I triple C I C C C एकीकृत नियंत्रण और कमान केंद्र द्वारा भी की जाएगी। तो घर से वाहन पार्किंग की बुकिंग अब संभव है। पटना के लोगों को जल्द ही शहर में सैंतीस स्मार्ट पार्किंग की सुविधा जो है ये मिलेगी। एजेंसी 45 दिनों के भीतर स्मार्ट पार्किंग के लक्ष्य को पूरा करेगी, 45 दिनों के भीतर। तो ये अच्छी पहल है। अब देखिए मगध महा मगध महिला महाविद्यालय को समर्पित छात्रावास, इसमें दिया है सीएम नीतीश कुमार ने तेईस मई 2022 को कॉलेज के नए छात्रावास का उद्घाटन किया। तो सीएम नीतीश कुमार जी के द्वारा जो है तेईस मई 2022 को कॉलेज के नए छात्रावास का जो है उद्घाटन किया गया। यह छः सौ उनचालीस बिस्तरों वाला छात्रावास है, इसमें सात मंजिल हैं। निर्माण 2019 में शुरू हुआ और इसकी लागत 31 करोड़ रुपए थी। अब देखिए जातिगत जनगणना, तो ये न्यूज़ जो है बार बार रिपीट हो रहा है। एक जून 2022 को आयोजित राज्यव्यापी जाति जनगणना के मुद्दे पर एक सर्वदलीय बैठक। एक जून 2022 को आयोजित राज्यव्यापी जातिगत जनगणना के मुद्दे पर एक सर्वदलीय बैठक हुआ। केंद्र सरकार ने राज्य विधायिका के दो सर्वसम्मत प्रस्तावों के पक्ष में होने के बावजूद जाति जनगणना को खारिज कर दिया। केंद्र सरकार ने राज्य विधायिका के दो सर्वसम्मत प्रस्तावों के पक्ष में होने के बावजूद जातिगत जनगणना को खारिज कर दिया। ये जो केंद्र सरकार है जातिगत जनगणना को खारिज कर दिया। अब देखिए पहला कला संग्रहालय, तो दिया है कि देश का पहला शिल्प संग्रहालय पटना बिहार में बनेगा। तो देश का पहला है ये शिल्प संग्रहालय, ये कहाँ पर? पटना में बनाया जाएगा। भवन की लागत 30 करोड़ होगी, डिस्प्ले सेंटर की लागत 6.2 करोड़। इसे उपेंद्र महारथी शिल्प अनुसंधान संस्थान पटना में तैयार किया जा रहा है। अब देखिए अब्दुल हक, अब्दुल हक को बिहार हज कमेटी का अध्यक्ष बनाया गया है। यह बिहार राज्य हज कमेटी के पूर्व अध्यक्ष इलियास हुसैन के दामाद हैं। तो यहाँ पर अब्दुल हक जो है इनको बिहार हज कमेटी का अध्यक्ष बनाया गया है।
और ये बिहार राज्य हज कमेटी के पूर्व अध्यक्ष जो थे इलियास हुसैन, उनके दामाद हैं ये। चलिए प्रोफेसर बीपी वर्मा, तो इंडियन केमिकल सोसाइटी कोलकाता ने प्रोफेसर बीपी वर्मा के नाम पर एक पुरस्कार देने का फैसला किया है। तो इंडियन केमिकल सोसाइटी जो है, इंडियन केमिकल सोसाइटी कोलकाता, उनके द्वारा, उसके द्वारा जो है प्रोफेसर बीपी वर्मा के नाम से एक पुरस्कार देने का फैसला किया है। मगध विश्वविद्यालय में थर्मल प्रयोगशाला की स्थापना में उनका महत्वपूर्ण योगदान था। उन्होंने ट्राइफिनाइल फॉस्फीन पर अपने काम के लिए प्रसिद्धि अर्जित की। किस काम के लिए? ट्राइफिनाइल फॉस्फीन पर अपने काम के लिए प्रसिद्धि अर्जित की। उन्होंने बोधगया में रसायनज्ञों के सत्ताईसवें राष्ट्रीय सम्मेलन का आयोजन किया। चलिए उसके बाद नेक्स्ट यहाँ पर दिया हुआ है कि इंजीनियरिंग कॉलेजों के लिए ई कंटेंट, तो विज्ञान प्रौद्योगिकी विभाग ने सेवानिवृत्ति सेवानिवृत्त आईआईटी शिक्षकों की मदद से पाठ्यक्रम डिजाइन, अनुसंधान, ऑनलाइन ई सामग्री, पठन सामग्री तैयार करने का निर्णय लिया है। अखिल भारतीय तकनीकी शिक्षा परिषद ने भी सहमति दे दी है। साथ ही यह कौशल विकास के लिए अनिवार्य कार्यक्रम है। चलिए अब नेक्स्ट यहाँ पर दिया है साठ नंबर का कि रिवर्स वेंडिंग मशीन, इसे पटना के मौर्य लोक कॉम्प्लेक्स और बोरिंग रोड चौराहा पर लगाया गया। पटना के मौर्य लोक कॉम्प्लेक्स और बोरिंग रोड चौराहा पर लगाया गया। क्या? Reverse vending machine. तो इसमें दिया कि पानी की बोतलों सहित अन्य प्रकार के प्लास्टिक को पुनर्नवीनीकरण पुनर्नवीनीकरण किया जा सकता है। यानी कि पानी की बोतलों सहित अन्य प्रकार के प्लास्टिक का जो भी प्लास्टिक है उसका पुनर्नवीनीकरण जो है इससे किया जा सकता है रिवर्स वेंडिंग मशीन से। यह एक बार में तीन हज़ार बोतलों को क्रश और रिसाइकल कर सकता है। अब देखिए राष्ट्रीय कौश राष्ट्रीय करियर सेवा यानी कि एनसीएस रिपोर्ट। तो एनसीएस रिपोर्ट क्या है? इसमें दिया है कि एनसीएस की रिपोर्ट के मुताबिक रोजगार चाहने वाले बिहार के पाँच लाख सैंतीस हज़ार युवा निरक्षर हैं। यानी कि एनसीएस का जो रिपोर्ट आया है, राष्ट्रीय करियर सेवा का रिपोर्ट, उसके मुताबिक रोजगार चाहने वाले बिहार के जो पाँच लाख सैंतीस हज़ार युवा हैं वो निरक्षर हैं। बिहार के लोग देश भर में रोजगार की तलाश में सबसे आगे हैं। बिहार के लोग जो है रोजगार की तलाश में सबसे आगे हैं। दसवीं के बाद देश भर में उन्नीस लाख उनचालीस हज़ार बेरोजगार लोगों ने पंजीकरण कराया है, जिन्होंने डिप्लोमा किया है। इसमें से दस हज़ार तीन सौ इकहत्तर यानी पाँच दशमलव तीन पाँच प्रतिशत बिहार के हैं। चलिए तो इस तरह से जो है आ, हम लोगों का जो जून मंथ का जो भी करंट अफेयर्स है वो कवर हो गया है। अब कल जो है हम लोग जो इससे इसके जस्ट पहले का मई महीने का जो करंट अफेयर्स है उसको हम लोग कवर करेंगे। और एग्ज़ाम से पहले आपका जनवरी तक मेरी पूरी कोशिश है कि जनवरी तक निश्चित रूप से आपका हो जाए, उसके पहले और भी हो जाता है तो अच्छी बात है, लेकिन कम से कम जनवरी से जुलाई तक का जो भी करंट अफेयर्स है वो निश्चित रूप से कवर करवा दिया जाएगा। तो यहाँ पर जनसंख्या दिवस का जो है एक विश्व जनसंख्या दिवस 11 जुलाई को मनाया जाता है, इसको याद रख लीजिए। कारण क्या है कि उन्नीस सौ सतासी में इसी दिन विश्व की जनसंख्या ने पाँच बिलियन के आंकड़े को पार किया था। तो उन्नीस सौ सतासी में जो है विश्व की जनसंख्या पाँच बिलियन को पार कर गया था ग्यारह जुलाई को। वर्तमान में चीन और भारत दुनिया में सर्वाधिक जनसंख्या वाले देश हैं।
तो इसको याद रख लीजिए, उन्नीस सौ नवासी में संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम यूएनडीपी की गवर्निंग काउंसिल के द्वारा जो है इसकी स्थापना की गई थी। तो उन्नीस सौ नवासी में यूएनडीपी के द्वारा, तो 11 जुलाई को विश्व जनसंख्या दिवस हम लोग मनाते हैं, तो इसको याद रख लीजिए। तो चलिए, और यहाँ पर एक और दिया है वित्तीय सेवा संस्थान ब्यूरो, इसके बारे में क्या दिया है कि चर्चा में क्यों सरकार ने कुछ संशोधन संशोधन करके बैंक बोर्ड ब्यूरो यानी कि बीबीबी को वित्तीय सेवा संस्थान ब्यूरो यानी कि एफएसआईबी में परिवर्तन कर दिया है। यानी कि सरकार जो है बैंक बोर्ड ब्यूरो जो है अब इसका नाम बदल कर कर दिया वित्तीय सेवा संस्थान ब्यूरो, यानी कि बीबीबी का नाम हो गया एफएसआईबी। और यह पूर्णकालिक निदेशकों के साथ साथ बैंकों और वित्तीय संस्थानों की गैर कार्यकारी अध्यक्ष की नियुक्ति करेगा। सार्वजनिक क्षेत्र की साधारण बीमा कंपनियों के महाप्रबंधकों और निवेशकों के चयन हेतु दिशा निर्देश जारी करेगा। सुधार की आवश्यकता, तो दिल्ली उच्च न्यायालय ने इसकी कार्यक्षमता पर प्रश्न उठाते हुए सुधार के आदेश दिए थे। धीमी भर्ती प्रक्रिया, तो जो भी है। तो चलिए इस तरह से पूरा का पूरा जून मंथ जो है वो करंट का कवर हुआ बिहार का। कल हम लोग मई महीने को कवर करेंगे। तो इससे जुड़ा हुआ जो भी मुद्दा है उसको आप ध्यान देते रहिए और बार-बार इसको एक आध बार देखिएगा तो आपका ये रिवीजन भी हो जाएगा। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आप सबको पसंद आया होगा। धन्यवाद।